हेलो दोस्तों, हमारे चैनल AmritCoachingcentre में आप सभी का स्वागत है। हर रोज की तरह आज भी एक नया लेसन के साथ और एक नए टॉपिक के साथ, एक नई जानकारी के साथ आए हैं। और आज का हमारा टॉपिक है here and there, यानी यहाँ और वहाँ। CLASS- 4 LESSON -4 है। इसमें हम ढेर सारी बातें सीखेंगे जो हम लोग कभी कभी अधिकतर गलतियाँ करते हैं। तो इस लेसन में वही सब बताया गया जो हम लोग गलतियाँ करते हैं। अपनी चीज़ों को कहीं इधर फेंकते कहीं उधर फेंकते हैं, तो कभी कभी वह हम खुद ही ढूंढते हैं तो मिलती नहीं है। तो इसलिए हम सभी को अपनी जिम्मेदारी निभाना चाहिए, क्योंकि हम अपनी जिम्मेदारी खुद नहीं निभाएंगे तो परेशानी हम ही को ही झेलना पड़ेगा। तो इस कहानी में यही सब के बारे में बताया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके पहले का लेसन अभी तक आप लोगों ने नहीं पढ़ा तो हमारे चैनल पेज पर जाइए, वहां आपको लर्निंग इंग्लिश CLASS- 4 में मिल जाएगा। इस तरीके के ढेर सारी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। चलिए आओ लेसन की शुरुआत करते हैं। Neeta is a careless girl. Neeta एक लापरवाह लड़की है। अब देखिए, नीता एक नाम हो गया और केयरलेस का मतलब होता है लापरवाह, गर्ल मीन्स लड़की। तो नीता एक लापरवाह लड़की है। She does not keep her things at their proper places. वह अपनी चीज़ों को उनके उचित स्थान पर नहीं रखती है। यानी यहाँ पे जो नीता रहती है लापरवाह रहती है, तो वह अपनी सामान को सही जगह पर नहीं रखती। यहाँ पे कीप मतलब होता है रखना, थिंग्स वस्तुएं होती है जो सामान कहते हैं, प्रॉपर यानी सही, प्लेसेस जो होता है स्थान यानी जगह। तो इस तरीके से वह अपनी चीज़ों को उनके उचित स्थान पर नहीं रखती है। Her mother is worried about her carelessness. उसकी लापरवाही से उसकी माँ परेशान यानी परेशान है। अब देखिए, कोई बार बार गलती करता है तो एक दूसरे को परेशानी होती है। तो यहाँ पे मदर मीन्स माँ होता है, वरीड यानी चिंतित, अबाउट के बारे में, और केयरलेसनेस मतलब लापरवाही से। तो इस तरीके से यह नीता के बारे में पूरा बताया गया है। तो इस तरीके से आप लोग देखते रहिए अंत तक, ताकि पूरी कहानी आपको बढ़िया से समझ में आ जाए। वन डे यानी एक दिन, Neeta's friend Mala comes to her house. Neeta की सहेली माला उसके घर आती है। एक दिन जो है नीता की सहेली एक रहती है माला, तो वह उसके घर आती है। फिर नीता कहती है how are you Mala, कैसी हो माला। फिर माला कहती है नीता कहती है माला से कि how are you माला, तो कैसी हो माला। फिर माला कहती I am fine, मैं ठीक हूँ, thank you, धन्यवाद। What about you, आप कैसी हैं। तो एक दूसरे से बातें करते हैं, हालचाल पूछते हैं। फिर नीता कहती है I am also fine, मैं भी ठीक हूँ। फिर वह भी कहती है, नीता भी कहती है कि मैं भी ठीक हूँ। फिर माला कहती है I came here to take my story book back, मैं यहाँ अपनी कहानी की किताब वापस लेने आई हूँ। नीता से कहती है माला कि मैं अपनी कहानी की किताब वापस लेने आई हूँ जो मैंने आपको दी थी। Which I had given to you last week, जो मैंने आपको पिछले हफ्ते दी थी, यानी जो किताब मैं आपको पिछले हफ्ते दी थी वही किताब लेने के लिए आई हूँ। आफ्टर सर्चिंग एवरीवेयर, तो हर जगह तलाश करने के बाद फिर वह कमरे में प्रवेश करती है। वह जो नीता रहती वह अपने कमरे में प्रवेश करती है। फिर नीता कमरे में प्रवेश करती है, वह ढूंढती है, उसे नहीं मिलता है। फिर नीता कहती है I don't remember where I have kept it, मुझे याद नहीं कि मैंने इसे कहाँ रखा है। नीता कहती है कि मुझे याद नहीं आ रहा है कि मैंने इसे कहाँ रखा है। Probably it was here on the table, शायद यहीं कहीं पर थी, यानी यहीं कहीं मेज पर थी। No no, I think it was there in the cupboard, नहीं नहीं, मुझे लगता है कि यह अलमारी में थी। तो ये सब बातें हो रही है कि वह कहती है कि मुझे याद नहीं है कि मैंने कहाँ रखा है, शायद यही कहीं मेज पर होगी। फिर कहती है नहीं नहीं, मुझे लगता है कि अलमारी में थी। फिर माला कहती है you should keep the thing at their proper places, आपको चीज़ों को उनके उचित उद्यान यानी स्थान पर रखना चाहिए। Should I help you, क्या मैं आपकी मदद करूं। फिर माला कहती है आपको जितनी भी सामान है वह सही जगह पर रखना चाहिए, क्या मैं आपकी मदद करूं। फिर नीता कहती है यस प्लीज, हाँ प्लीज, हाँ कृपया कह सकते हैं इसके, हाँ। Mala and Nita begin to keep the things at their proper places, Mala और नीता चीज़ों को सही जगह पर रखने लगती है, यानी जितने भी चीज़ें इधर उधर माला नीता फेंकी रहती है, रखी रहती है, तो उसको सही स्थान पर उठाकर रखने लगते हैं। While they are arranging the things, जब वे चीज़ों की व्यवस्था कर रहे होते हैं, Mala finds her story book in the cupboard, Mala को अलमारी में अपनी कहानी की किताब मिलती है। यानी जब वे लोग सामान को अच्छी जगह पर यानी सही जगह पर एडजस्ट कर रहे थे, रख रहे थे, तो माला को उसकी जो स्टोरी बुक लेने के लिए आई थी वह उसे कपबोर्ड यानी अलमारी में मिलती है।
Meanwhile Neeta's mother enters the room. इसी बीच नीता की माँ कमरे में प्रवेश करती हैं। फिर नीता कहती है, माँ सी my room. Neeta कहती है अपने माँ से, माँ मेरा कमरा देखो या देख लो। मदर कहती है, ओ गुड, अच्छा है। Where is your blue bag, आपका नीला बैग कहाँ है? नीता कहती है, it is here on the table, यह यहाँ टेबल पर है। फिर मदर कहती है, where is your blue frock. माँ कहती है नीता से, तुम्हारी नीली फ्रॉक कहाँ है? इस तरीके से जब माला और नीता दोनों लोग सामान को इधर उधर रख रहे थे, सही जगह पर लगा रहे थे, तो इसी बीच उसकी माँ आती है तो अपने माँ से कहती है कि माँ मेरा कमरा देखो। तो वह बातें करने लगते हैं। फिर बहुत अच्छा कहती है उसकी माँ, बहुत अच्छा है, आपका जो है बैग कहाँ है, फ्राक कहाँ है, तो ये सब बातें पूछती हैं। फिर नीता बताती है। फिर नीता कहती है, it is there in the cupboard, अलमारी में है। फिर मदर कहती है, where are your black shoes. माँ कहती है नीता से, तुम्हारे काले जूते कहाँ हैं? फिर नीता कहती है, they are here in the shoe rack, वे यहाँ शू रैक में है। मदर कहती है, माता कहती है, वेरी गुड नीता, बहुत अच्छा Neeta. Neeta you should keep small things here on the table, तुम्हें नीता तुम्हें छोटी चीज़ें यहाँ टेबल पर रखनी चाहिए। And big things there in the cupboard, और बड़ी चीज़ें वहाँ अलमारी में रखनी चाहिए। तो इस तरीके से हम लोग कभी कभी जो है ढेर सारी गलतियाँ करते हैं, अपनी सामान को इधर उधर फेंकते रहते हैं, लेकिन हम लोग की भी एक जिम्मेदारी होती है अपना सामान एक निश्चित समय पर यानी निश्चित जगह पर, अच्छी जगह पर रखें, ताकि हमें जब भी उसकी ज़रूरत पड़े आसानी से मिल सके, ना कि उसके लिए हमें काफ़ी परेशान होना पड़े। तो इस लेसन में यही सब बताया गया कि अपनी चीज़ों को जो है एक अच्छी जगह रखिए ताकि आपको ढूंढने में कोई असुविधा नहीं हो, आसानी से मिल सके। तो उम्मीद करते हैं यह लेसन आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए, हमसे जुड़ने के लिए और इस तरह की ढेर सारी वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि कभी भी हम वीडियो इस तरह की अपलोड करें आप तक आसानी से पहुंच सके, आप पढ़ सके और आगे बढ़ सके। अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए लेसन के साथ, एक नए टॉपिक के साथ, एक नई जानकारी के साथ।